हेलो Friends, ghar ka desi swad में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे strawberry और beetroot से flower और Guava से उसका flower पॉट। दोस्तों ऐसा होता है कि कई बार बच्चों के स्कूल्स में बोला जाता है कि कुछ फ्रूट से कुछ creativity बना कर लाइए, तो ऐसे मैंने अपने बेटे के लिए ये flower पॉट और flower बनाया था, तो सोचा आपके साथ भी क्यों ना शेयर किया जाए। तो चलिए आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं, और इसे बनाना बहुत ही सिंपल और बहुत ही अट्रैक्टिव भी है। तो चलिए आइए देखते हैं इसे। इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है beetroot. Beetroot को मैंने अच्छे से वॉश किया, वॉश करने इसे पील कर लिया, और जो ये पिलर आता है उसकी हेल्प से हम इसके जो पीछे का जहाँ पे जो नुकीला वाला भाग होता है ना, उसको हेल्प से इसको थोड़ा सा ऐसे ऐसे करके इस तरह से करा तो जिससे design सी बन जाती है। ये ऑप्शनल है, इसे अगर थोड़ा सा आपको कट वाला design बनाना है तो इसे आप करिए, अदरवाइज इसे स्किप भी कर दीजिए दोस्तों। और फिर इसके हम एकदम पतले पतले पीसेस इस तरह से कट कर लेंगे। ये देखिए, क्योंकि मैंने पिलर से किया तो देखिए इसमें design आ गया। फिर उसके बाद में एक बीच में इस तरह का एक कट लगा देना है। मुझे सारे beetroot में इस तरह मैंने कट लगा दिया है। कट लगाते हुए आप यहाँ पर इसकी Leaves बनाने के लिए चाहे तो आप या फिर कागज़ की कोई Leaves बना कर लगा सकते हैं, या फिर अगर आपके यहाँ कोई flower पॉट है या फिर एवरग्रीन वाला जो Leaves आती हैं उसकी Leaves भी इसमें नीचे लगा दीजिए। एक Toothpick लीजिए और इस तरह से Leaves को लगा दीजिए। ये देखिए, और जो आपने जो कट किया था वहाँ से इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए बड़ी सावधानी से, Toothpick थोड़ी सी शार्प होती है, इस बात का ध्यान रखते हुए इसमें देखिए किस तरह से इस पर इसे अटैच कर दीजिए Toothpick से। एक Leaves हमारी यानी कि एक पेटल जो है वो हमारी बनकर रेडी हो गई है। इसी तरह से दूसरी वाली भी पेटल को मैंने इसमें इस तरह से टक कर दिया है। बहुत ही आसानी से बन जाता है क्योंकि beetroot भी सॉफ्ट होता है और कई बार होता है हार्ड होता है तो थोड़ी सी भले ही दिक्कत है, अदरवाइज़ ये बड़ा ही सॉफ्ट होता है। ये देखिए इस तरह से इसकी इस तरह से एक एक करके सारी पेटल बन जाएंगी। ये देखिए मैंने इस तरह से इसका flower बना के लिए कितना सुंदर लग रहा है ना, नीचे ग्रीन Leaves और ऊपर इसका रेड रेड flower. कई बार होता है कि beetroot रेड कलर का भी होता है, ये थोड़ा सा ज़्यादा डार्क कलर का है, आप थोड़ा सा हल्के कलर का भी लीजिए। ये थोड़ा मेरा मैरून टाइप है, आप थोड़ा रेड कलर का लीजिए तो इससे और भी सुंदर आपका flower बनकर रेडी होगा। ये देखिए अब आपका ये flower इस तरह बनकर रेडी हो गया, कितना सुंदर लग रहा है ना। इसे आप कभी बच्चों को अगर beetroot जो नहीं खाते हैं बच्चे, उन्हें इस तरह डेकोरेट करके भी देंगे तो बच्चे खाना पसंद करेंगे। मेरे बच्चे भी इसे नहीं खाना पसंद करेंगे, मैंने इस तरह flower उनको बना करके दिया तो बच्चों ने बड़े ही मन से खा लिया। चलिए अब उसके बाद में आप सेकंड बनाते हैं हम strawberry वाला flower. Strawberry वाले flower को मैंने strawberry को वॉश कर लिया है और इसमें पीछे के साइड से इसमें जो Toothpick है उसे लगा दिया ताकि इसे पकड़ के इसे बनाने में आसानी हो। अभी देखिए एक शार्प नाइफ लीजिए और इस तरह धीरे धीरे करके आप कट लगा दीजिए।
ये देखिए, इस तरह कट लगाते जाएँगे और इसका बड़ा ही सुंदर rose flower बनकर रेडी हो जाएगा। लेकिन बस इस बात का ध्यान रखिएगा कि धीरे धीरे लगाना है और ऊपर से कट लगाते हुए नीचे उसमें आपको आके रुक जाना है कि एक भी इसकी पेटल्स अलग ना हो। ये देखिए, ऊपर से मैं इस तरह कट लगा रही हूँ और ये नीचे इस तरह आते हुए इसको ऐसे बस नाइफ ऊपर से कट लगाइए और नीचे नाइफ को थोड़ा सा फोल्ड कर दीजिए। है ना बड़ा सिंपल। देखिए इसे बच्चे भी बनाना बड़े ही मज़े से बनाते हैं। मैंने एक बनाया, फिर मेरे बेटे ने बोला मैं भी बनाऊंगा, उसने भी बिल्कुल ऐसा ही flower बनाकर रेडी कर लिया है। ये देखिए, इस तरह से आपका ये flower बन गया। ऊपर आप कोई सी भी Leaves लगा दीजिए। ये देखिए, आपका strawberry का flower कितनी जल्दी आसानी से बनकर रेडी हो गया है। अब नीचे अगर आपको थोड़ा सा, अगर ये toothpick दिख रही है, नीचे फॉइल से कवर कर दीजिए या फिर जो ग्रीन वाला टेप आता है आप उससे भी इसे कवर कर सकते हैं ताकि आपकी जो toothpick है वो बिल्कुल भी दिखे नहीं। देखिए, इस तरह से मैंने तो फॉइल से ही इसे पैक कर दिया, इसे रैप कर दिया है। ये देखिए, अब इस तरह से मैं जो मैंने beetroot वाला flower बनाया था उसे भी इसे रैप कर देंगे। देखिए कितने बढ़िया से ये रैप हो गया है। वाह, देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। आप लोग अपने हाथ से खुद से बनाएंगे तो आप बोलेंगे कि वाह, क्या वाकई में इतना अच्छा flower बना सकते हैं हम घर पे। ये देखिए, अब उसके बाद में अब बारी आती है इसके पॉट बनाने की। तो पॉट बनाने के लिए मैंने बड़ा सा एक Guava लिया हुआ है। ये Guava को बीच से इस तरह से कट कर दिया है और इसका पीछे का नीचे का जो पार्ट है उसे भी थोड़ा सा हटा दिया और इस तरह से बीच बीच में हम कट लगाते जाएंगे। ये देखिए, जो कट वाला हिस्सा निकल रहा है उसे निकाल लीजिए। आप सैलेड वगैरह में यूज़ कर सकते हैं या इसे रॉ भी खा सकते हैं चटनी के साथ। ये देखिए, इस तरह से बीच बीच में कट लगाते हुए कितना सुंदर सा flower बनकर रेडी हो रहा है। दोस्तों, अब जब ये पॉट रेडी हो गया है तो अब इसमें जो toothpick तो शार्प थी उसे इसमें इस तरह से टक कर देंगे। ये देखिए, आपका rose flower बनकर रेडी हो गया है। दोस्तों, आप अपने बच्चों को या किसी को भी इसे बना कर देंगे, बहुत ही अच्छा लगेगा। और अपने अनुभव हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। Bye bye.